इस्टोना जी सिंप्लिफाइड में आपका स्वागत है जो तीस सला में आज हम बात कर रहे हैं कि आपकी कुल्ली में पंचम भाव भोती महत्पूर्ण योगदान आपके लिए करता है तो पंचम भाव में कुल्ली में अच्छा होना आपके लिए क्या-क्या लाब विशिष्टा है आपको देगा और किस तरह से पंचम भाव अगर आपका अच्छा है तो आपको क्या-क्या आपके लाइप में वो आदेने की कोशिस करेगा तो पंचम भाव भोती महत्पूर्ण होता है कुल्ली का लगन से आपको देखना है लगन कुल्ली क का जो पंचम भाव रहता है इसकी विसेस्ता यह है कि अगर यहां से आपको उच्छ सिक्षा को देखते हैं जब भी आप फेलोशीप अगरा देखते हैं पोस्ट ग्रियोजिसन देखते हैं यहां से देखेंगे आपका जो पढ़ने में रूची है और उसको मांसिक आपकी जो कोशल है वो यहां से दिखाता है इसके बाद में आपको यह सेर मार्केट का भी भाव है यहां से सेर बाजार के बारे में जाना जाता है फिर यहां से लाट्री को भी देखा जाता है और सटे बाजी को भी देखा जाता है तिस तरह पंचम भाव को आप अपनी कुली में दे है वह बुर्य कर्णली के केंद्र में और में सिर्कोण में हो फीर उसने सुप गलें निस तर yan सिर्कोल रहुन के कैनवन स्थोप्यां proper जब्राइब भाएपने में कि मुञोट्री में तो वह एक अच्छी सत्य श्यत्यूत्य है तो इसलिए पंचम भाव पे अगर सुख परभाव है और वह जैसा बताए ऐसी अच्छी स्थिति में तो आपके लिए यह आपके कुंडली का बहुत ही बहुत ही महत्पूर्ण भाव हो गया है और आपको जीवन में जैसे आप पढ़ाई के बारे में बताए हमने शेयर मार्क हमारे होते हैं हमारा जो एक दुस्रे के प्रती लगाव होता है उसको भी हम पंचम भाव से देखते हैं तो दो लोगों के पीसमें जो आकर्षन का भाव है यह पंचम भाव है तो यह भी वह भूती महत्पूर्ण होता है तो प्रेम प्रसंगों के लिए इसको देखा जाता है फिर हमने देखा है कि यहां से जो मनुरंजन का जो छेत्र है जैसे की रंगमंच है पिर कला है तो सभी तरह के जो मनुरंजन होते हैं वो जो हमें कुछियां परधान करते हैं जो सिनेमा के लोग हैं उनके लिए भी पंचन भाव का बहुत ही महत्पुन योगदान होता है तो पंचन भाव को आप इस तरह से भी देख सकते हैं फिर इसको भी देखता है कि जो हम आज कल देख रहे हैं कि राजनतिक जो पतिनिदित विदेशों में रहते राज्जु जिस इसे देखते हैं फिर अर्थ योस्ता अगरा को भी यहां से देखा जाता है शिक्षा संबंदी सुईदा हैं आधी को भी यहां से देखा जाता है तो आप अपनी कुंड़ी में देखें कि पंचन भाव अगर मजबूत है तो आप कला मेडिया और जो सरजन की रंग मंचरी पस्तुती है यह सबके लिए बहुत ही अच्छा भाव है यह इसका महत्पूर्ण योगदान होता है तो इस तरह से आप अपने कुंड़ी में जरूर देखें कि पंचम भाव सबसे महत्पूर्ण है कि लगन भाव का मजबूत होना तो वह जरूरी कि आपका यक्तित है ता और आपके यक्तित से फिर पंचम भाव के हमने बात किती है नवम से भी नवम है तो यह आपका भागी दर साता है तो इस तरह से आप कित्ते भाव की साली बन सकते हैं अगर पंचम भाव आपका बहुत ही मजबूत इस्तिति में है तो जो भी हमने अभी बताया उन सब का आ तो आप एक उन्ली के माध्यम से बताने का पटने करेंगे कि पंचन बहाओ का किस तरह से किस तरह से मजबूत होता है तो यह लगनपुली का पंचन बहाओ है तो यहां देख रहे हैं कि पंचन बहाओ में आठ नमर की राशी उसका मालिक केंद्रम बैठा है पहले बाव में फिर यहां पर देख रहे हैं कि चंद्रमा जो लगनका सौमीं बैठके यहां बैठा है सुब राशी है और सुक्र जो गरह है वो भी यहां से आपकी सत्म दस्टी से सुब परभाव दे रहा है तो यह दरसात तो इस तरह से आपकी पंचम भाव बहुत ही महत्पूर्ण हो जाता है अच्छी इस्तिति में आ जाता है तो आप जो भी हमने अभी बताया कि आप एजुकेशन के मामले में अच्छे हो सकते हैं आपको लापकी प्राप्ति होगी आपको आपका इंट्रेस्ट भी बना रहे अच्छा बना रहे गा तो इस तरह से आप ने देखा कि आपके कुंडले पंचम भाव पर सुथ प्रभाव में हैं कोई पापीगरों का प्रभाव नहीं है और वो कहीं पंचमभाव का सवामी बीकेंद्र में है सुकर की सूथ द्रश्टी में है और उहां पर राशी परवर आपके देखिए और पंचम बाव से सब्बंदित आप लग्की स्वाबित होंगे आपके कुणली मजबूत इस मामले में कही जाएगी और आपको सब एजुकेशन से लगा के प्रेम परसंग है आप मनवनंजन है इन सब चेत्रों में आप अच्छा अपना योगदान कर सकते ह हैं तो यह सरल से हमने जानकारी देने का पहतनी क्या कि अगर आपकी कुणली में पंचम इस्तान आगर आपका बहुत भली है तो आपको पंचम भाव से सब्बंदित आपको सब लाप प्राप्त होगा आप लग्की स्वाबित होंगे तो यह आप अपने कुणली में जरूर लगा के देखिये और आपको विश्चत Tscale आप पनैं करेद आफने चैनल को सब्चाइब किया इसके लिए बहुत भूत धन्यवाद झाल झाल